कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। आप ढेर सारी ढेर सारी सफलता प्राप्त करें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि आप उन्हें भूल क्यों नहीं पा रहे हैं, आखिर आपको उनकी इतनी याद क्यों आती है, क्या रीज़न है। हो सकता है कि किसी ने आपको बहुत करीब लाकर अकेला छोड़ा हो, बहुत करीब आकर आपका दिल तोड़ा हो, उससे नफ़रत करने की हज़ार वजह है आपके पास, हज़ार रीज़न है आपके पास, कोई भी हो, लेकिन फिर भी आप उन्हें भूल क्यों नहीं पा रहे हैं? आप उन्हें अपने दिल दिमाग से निकाल क्यों नहीं पा रहे हैं? आखिर आपको उनकी इतनी याद क्यों आती है? क्यों इतना बेचैन रहते हैं आप? क्यों एक घड़ी के लिए भी उनका ध्यान आपके दिल दिमाग से निकलता नहीं है? जानना चाहते हैं ना? मन में हज़ारों सवाल आते हैं, हज़ारों सवाल आते हैं कि क्यों क्यों क्यों। हम बताएं, जानना चाहेंगे आप? चलिए लंबी सी गहरी सांस लीजिए। ये जो भी है जिन्होंने आपकी रातों की नींदें हराम कर रखी हैं, जिन्होंने आपका चैन सुकून छीन रखा है, मन ही मन में इनका नाम लीजिए, इनका चेहरा विजुअलाइज करिए और एक ऑप्शन चुन लीजिए। हमने ऑप्शन दिए हुए हैं ना, एक ऑप्शन चुन लीजिए, फिर उसके बाद आप अपनी रीडिंग देखिए, ठीक है? हम आपको बताएंगे कि आप क्यों नहीं भूल पा रहे हैं। और अगर जो ऑप्शन आप चुनते हैं आपको कुछ देर सुनने के बाद ऐसा लगे कि ये मैच नहीं कर रहा है, तो एक बार दूसरा वाला सुनकर देखें, क्या पता कि आपने गलत ऑप्शन चुना हो। अशांत मन कभी सही चीज़ें नहीं चुन सकता, ध्यान रखना। एक बार ज़रूर दूसरा ऑप्शन चुनकर देखें, ठीक है? और अगर आप मेडिटेशन करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को परिवर्तित करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी लाना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे ग्रुप का लिंक है, स्पिरिचुअल लाइफ टेलीग्राम पर है, लेकिन ठीक है, आप उसे बेझिझक ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर कोई पैसे नहीं लगते हैं, कुछ भी नहीं लगता है, बस ग्रुप के कुछ रूल्स हैं, आपको उन्हें फॉलो करना होता है, हुँ? और कुछ नहीं। मेडिटेशन करिए। बहुतों नो बहुतों ने अपनी ज़िंदगी बदली है, आप भी बदल लीजिए, ठीक है। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope कि आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आपको उनकी इतनी याद क्यों आती है? आप उन्हें क्यों नहीं भूल पाते हैं? कोई ऐसा जिसने आपकी रातों की नींद, चैन, सुकून छीन रखा है, कोई ऐसा जिससे नफ़रत करने की हज़ार वजह हो सकती है, लेकिन फिर भी उससे नफ़रत नहीं हो पा रही है, वो दिल दिमाग से निकल नहीं रहा है। क्यों क्यों क्यों? हम बताएं? चलिए, सबसे पहले हम अब दोनों की ही साइन की बात करते हैं, अब दोनों की राशियों की बात करते हैं, ठीक है। देखिए, राशियां हैं यहाँ पर कर्क, वृश्चिक, मीन राशि आप दोनों की हो सकती है, फिर किसी एक की, और वृषभ, कन्या, मकर राशि हो सकती है, मेष, सिंह, धनु राशि हो सकती है। हम्म वाटर साइन, एयर साइन और अर्थ साइन स्ट्रांग है, ठीक है। डियर, हम देख रहे हैं आप बहुत बहुत कंट्रोल कर रहे हैं, अपने आप को बहुत सिखाते हैं, बहुत पढ़ाते हैं कि भूल जाओ उसे, भूल जाओ उसे, उसने तुझे बहुत दर्द दिए, बहुत तकलीफ़ें दी हैं, उसने तुझे कभी नहीं समझा, उसने हमेशा तुझसे लड़ाइयाँ की हैं, हमेशा तुझे ब्लेम किया, हमेशा तुझे भला बुरा कहा है, तेरे प्यार की कभी कदर नहीं की। क्यों उस इंसान के लिए रोता है, क्यों उस इंसान के लिए रोती है? आपका दिल हमेशा अंदर से ही बोलता है, अपने आप को आप बहुत समझाते हैं, लेकिन कंट्रोल करते हैं, अपने दर्द को बहुत कंट्रोल करते हैं, दिखाते नहीं, किसी को भी नहीं दिखाते, सबको ये दिखाते हैं कि सब सही है, सब बढ़िया है, सब अच्छा है।
आप अपनी ज़िंदगी को पूरा कंट्रोल कर लेना चाहते हैं कि अब कुछ भी ऐसा नहीं होना चाहिए जो मुझसे मेरे ही खिलाफ बगावत करे। आपका खुद का सेल्फ भी नहीं, आपकी आत्मा भी आपके खिलाफ नहीं जा सकती, आपका दिल भी आपके खिलाफ नहीं जा सकता। अब आप अपनी ज़िंदगी में इस कदर स्ट्रॉन्ग बनना चाहते हैं, इस कदर स्ट्रिक्ट बनना चाहते हैं कि अगर मुझे कोई भाए भी, मेरे दिल को कोई लुभाए भी, तो भी मैं उधर ना जाऊं। अब आप अपनी भावनाओं पर, अपनी संवेदनाओं पर, अपने दिल पर इस कदर कंट्रोल जमाना चाहते हैं और जमा भी रहे हैं, लेकिन कहाँ हो रहा है? कामयाब हो रहे हैं क्या? कब तक याद करूँ मैं उसको, कब तक अश्क बहाऊं, और यारो रब से दुआ करो मैं उसको भूल जाऊं, क्योंकि उसका याद करना ना बहुत कमाल करता है। कभी वो आकर तो देखे, उसका याद करना बहुत कमाल करता है। कभी वो आकर तो दे, देखे कि आपका क्या हाल करता है। हाल इस कदर बेहाल करता है कि बस आपको लगता है हे प्रभु अब आप ही जानो। आप फिर तुरंत भगवान को याद करते हैं, आप सरेंडर कर देते हैं कि मैं हार गई, मैं हार गया, मैं चाह कर भी उसे दिल दिमाग से नहीं निकाल पा रही हूँ। फिर कभी-कभी आपका मन होता है कि चलो मैं मेडिटेशन करूँगी, मन को शांत करने की बहुत कोशिशें कर रहे हैं आप, पर फिर भी वो दिल दिमाग से नहीं निकल रहा है। पता है क्यों? क्योंकि उसने जो भी किया है ना, उसमें उसकी पूरी गलती थी ही नहीं। आपको पता है जब आप कभी किसी निर्दोष व्यक्ति को सज़ा दिलाते हैं या फिर सज़ा देते हैं कभी किसी निर्दोष व्यक्ति को, तो आपका मन हमेशा अशांत रहता है, आपकी आत्मा हमेशा आपको धिक्कारती है, आपको हमेशा अपने अंदर से बेचैनी महसूस होती है, जैसे कि आपने कुछ गलत किया, आपने कुछ गलत किया, आपने कुछ गलत किया। होता है ना ऐसा? तो इन्होंने जो भी किया है, आज रीडिंग थोड़ी शॉर्ट होगी, इन्होंने उस लेवल पर गलती नहीं की है जिस लेवल पर इन्हें सज़ा मिली है। समझ रहे हैं? जैसे किस्मत भी इनके साथ खेल खेलती है। सच बताएं, ये आपको चाहते हैं, बहुत चाहते हैं, बेपनाह मोहब्बत करते हैं, आपके साथ अपनी ज़िंदगी को कंप्लीट महसूस करते हैं, जैसे लाइफ पूर्ण हो गई है।
ज़िंदगी में सब कुछ प्राप्त हो गया है। जो एक खालीपन सा था, जो एक अधूरापन सा था, मेरी ज़िंदगी को पूर्ण करने वाला वो हिस्सा मुझे मिल गया है। इन्हें लगता है, फील करते हैं आपके लिए ऐसा, आप कंप्लीट करते हैं इनकी लाइफ को। लेकिन पता नहीं क्यों ज़िंदगी इनके हिसाब से चलती ही नहीं है। ये करना कुछ और चाहते हैं, हो कुछ और जाता है। ये सोचते कुछ और है, बोल कुछ और जाते हैं। जैसे किसी और ने इन्हें कंट्रोल करके रखा हुआ है। हाँ, कभी आपने ध्यान दिया कि दो दिन पहले सब सही था और अचानक ये बदल गई, अचानक इसके उखड़े उखड़े से तेवर क्यों हैं, अचानक ही क्या हुआ इसे, हम दोनों के बीच तो ऐसी कोई बात नहीं हुई। कभी-कभी आप देखेंगे कि आप लोग बेफिजूल की बातों पे झगड़ना शुरू कर देते थे। कभी जैसे कि कोई मुद्दा ही नहीं होता लड़ने का, कभी-कभी तो दूसरों की वजह से लड़ाई शुरू हो जाती है, अपना कोई मैटर नहीं होता, लड़ाई शुरू हो गई। और पता है, ये इंसान जो है ना, ये दिल का बहुत अच्छा है। जिसे, जिसने आपको सज़ा दी है या फिर आपने जिसे सज़ा दी है। क्योंकि हम बताएं थोड़ा सा आपके बारे में, आप चाहते हैं कि सब कुछ आपके हाथ में रहे, आप चाहते हैं कि सारी सिचुएशन, सारी कंडीशन मुझे पता हो, सब कुछ मेरे कंट्रोल में हो, मुझे सब कुछ पहले से पता होना चाहिए कि तुम क्या करने वाले हो, क्यों करने वाले हो, किस लिए करने वाले हो, सब कुछ। लेकिन चीज़ें ऐसी हो नहीं पाती, चीज़ें ऐसी हो नहीं पाती। फिर आपको गुस्सा आता है। आपकी इंटेंशन बुरी नहीं होती, बस आपको पहले से जानना होता है सब कुछ, ठीक है। और आपने हमेशा एक ऐसा जीवन जिया है जिसमें आपने हमेशा एक लीडरशिप क्वालिटी दिखाई है। जैसे कि आपको पता है कि मैं जो भी एक्शन लूँगी, लूँगा वो बिल्कुल सही होगा, तो आप इनको भी, इनकी ज़िंदगी को देखते हुए भी हर चीज़ पहले से जानना चाहते हैं जिससे आप इन्हें सही रास्ता दिखा सकें। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि आप इन्हें अपने खिलाफ जाता हुआ महसूस करते हैं। जैसे कि कभी-कभी आप फील करते हैं कि इसने जानबूझ के किया है सब कुछ, पर ऐसा होता नहीं है। तो आपने एक निर्दोष व्यक्ति को सज़ा दी है। अब हम यहाँ पर नहीं जानते, हमने यहाँ पर डीपली देखा नहीं है कि किसने किसको ब्लॉक किया या फिर किसने किससे कनेक्शन तोड़ा, आपने फिर उन्होंने, लेकिन इसमें उनकी गलती नहीं है। और इसी वजह से आपकी आत्मा उन्हें भूल नहीं पा रही है। जैसे आपका दिल कभी-कभी कहता है यार कहीं मेरी गलती तो नहीं है, मैं क्यों कर रही हूँ ऐसा, या फिर वो क्यों करता है ऐसा कि मुझे गुस्सा आए, वो क्यों ऐसी हरकतें करती है।
और कभी-कभी वो भी बेफिजूल के झगड़े शुरू कर देते हैं आपके साथ, कभी-कभी वो भी बेवजह ही आपको सुनाना शुरू कर देते हैं। हमेशा ऐसा लगता है कि अ, लड़ने लड़ने के लिए रहते हैं, जैसे कि मन में हमेशा झगड़ा ही भरा रहता है, अच्छी बात करते ही नहीं है। तो क्यों हो रहा है ये? बता रहे हैं उनका पास्ट लाइफ का कुछ है। और पता है वो इंसान इतना स्वतंत्र नहीं है, इतना फ्री नहीं है। उसकी ज़िंदगी में एक एक पल में हालात, जज्बात सब बदल जाते हैं। उसकी ज़िंदगी इतनी आसान नहीं है। वो हर पल आपको याद करता है, वो हर पल सोचता है कि काश आप होते, पर वो अपनी ज़िंदगी को अपने हिसाब से बना नहीं पा रहा है। वो बेचैन है बहुत ज़्यादा, मतलब कि उसे दूर दूर तक कोई रास्ता नहीं दिख रहा है कि वो कैसे चीज़ों को संतुलित करे, कैसे चीज़ों को मैनेज करे। वो आपको भी चाहता है, अपने परिवार को भी चाहता है, लेकिन वो दोनों को संतुलित कर नहीं पा रहा है और इसी वजह से सब गड़बड़ हो जा रही है। और क्यों? क्योंकि देखो कुछ चीज़ें पास्ट लाइफ से जुड़ी हुई हैं। आपने सुना है जो लोग पास्ट लाइफ रिग्रेशन करवाते हैं अपना कहीं भी, जो एक्सपर्ट्स होते हैं इनके, तो जब वो अपनी इस जन्म की समस्या को रखते हैं कि भाई मेरे जन्म, मेरे इस जन्म में जो समस्या है ये क्यों है, इसका पूर्व जन्म से क्या लेना देना है, क्या जुड़ाव है, तो ये पाते हैं कि डेफिनेटली इस जन्म में जो हो रहा है इसका संबंध मेरे पूर्व जन्म से, और क्यों, किस लिए, उसका रीज़न इनको पता चलता है। या तो इन्होंने कोई कर्मा किया, या तो इन्होंने कोई ऐसी गलती की जिसका इन्हें पश्चाताप, इनका प्रायश्चित इस जन्म में करना पड़ रहा है, इन्हें वो दर्द भुगतना पड़ रहा है इन्हें। अगर कोई इंसान आपके दिल के बहुत करीब आ रहा है, अचानक ही आपको किसी से बहुत प्यार हो रहा है, किसी तरफ आप खिंच रहे हैं, तो ये साधारण नहीं होता। दुनिया में इतने सारे लोग हैं, हर किसी से प्यार नहीं हो जाता, हर किसी को पहली बार देखकर दिल बेचैन नहीं हो जाता। कुछ तो होता है, कुछ तो होता है, वो आत्मा पहचान लेती है, हमारा सबकॉन्शियस पता नहीं अनंत जन्मों की मेमोरी लेकर बैठा हुआ है, अनंत जन्मों की यादें लेकर बैठा हुआ है, और वो उस शख्स को पहचान लेता है। तभी अंदर आत्मा में हलचल शुरू हो जाती है, दिल धड़कने लगता है, क्योंकि कुछ होता है। ऐसे इधर भी है, पास्ट लाइफ का कनेक्शन है आप लोगों का, तो भूल नहीं सकते आप दोनों एक दूसरे को, कभी नहीं भूल सकते। लेकिन पास्ट लाइफ का कनेक्शन सिर्फ आपका ही नहीं है, इनकी ज़िंदगी में जो लोग हैं जिनकी वजह से मजबूर हैं, उनका भी है, उनका भी है। और इसी वजह से, इसी वजह से आप जैसा चाहते हैं वैसा नहीं हो पा रहा है।
ये कहते हैं कि आपका साथ देंगे, पूरा साथ देंगे, आपके साथ कभी गलत नहीं करेंगे, लेकिन वादा करके भी आपका साथ नहीं दे पा रहे हैं। हाथ बढ़ा कर भी आपका हाथ नहीं पकड़ पा रहे हैं। प्रॉमिस करके भी प्रॉमिस तोड़ देते हैं, कमिटमेंट दे के भी मुकर जाते हैं। और आपको लगता है कि बहुत बदतमीज़ है, बहुत बदतमीज़ है ये, बस अब और नहीं, बस अब और नहीं। तो आप बस खुद को फिर कंट्रोल करने लगते हैं। इनकी पता फीलिंग्स क्या है? इंतज़ार कर रहे हैं। फ़िलहाल तो प्रोजेक्शन हो रहा है दोनों का ही, सेम सेम चल रहा है, कुछ भी अलग नहीं है, दोनों एक जैसी एनर्जी में हो। जो आप उनके लिए महसूस कर रहे हैं वही वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं। फ़िलहाल तो फीलिंग्स सेम है, लेकिन पता है वो क्या सोचते हैं कि सही समय आने दो, एक दिन मैं खुद को साबित करूँगा, साबित करूँगी कि मेरी गलती नहीं थी, मैं इतना भी गलत नहीं हूँ यार जितना तुम सोचते हो, मैं इतनी भी बुरी नहीं हूँ जितना तुम सोचते हो, मैंने इतनी भी बड़ी गलती नहीं की है, बस मुझे कोई समझता नहीं है, मेरे हालातों को कोई समझता नहीं है। आपको लगता है कि वो आपको नहीं समझते और उन्हें लगता है कि आप उन्हें नहीं समझते। लेकिन पता है, हम देख रहे हैं कि इनकी ज़िंदगी में इन्हें खुलकर जीने की आज़ादी नहीं है, इन्हें इनकी ज़िंदगी इनके हिसाब से जीने की आज़ादी नहीं है। ये बंधे हुए हैं और इस कदर बंधे हुए हैं कि बेकार का बर्डन लेके चलते हैं, बेकार के बोझों को लेकर चलते हैं कि नहीं मुझे ये करना है, नहीं मुझे करना ही पड़ेगा। मतलब जो चीज़ें इनके हित में नहीं हैं, जो चीज़ें इनके लिए बुरी हैं, उनको भी लपेट कर चलते हैं। आदत हो गई है, संस्कार है ना। वैसे ही कहते हैं ना कि इतने सालों तक हम जिस एटमॉस्फेयर में रहे, इतने सालों तक हम जिस जगह रहे, जैसे लोगों के बीच रहे, तो उनका असर तो पड़ता है ना। चार दिन में आप किसी को बदल नहीं सकते, उसका सोचने समझने का नज़रिया बदल नहीं सकते, उसका जो व्यक्तित्व है उसमें वो जो पुरानी छाप है वो रहेगी रहेगी। इंसान भले ही कितना कह दे कि हाँ काफ़ी चेंजेस आए हैं, काफ़ी परिवर्तन आए हैं, मैं बदल रही हूँ, बदल रहा हूँ, नहीं होता जी ऐसा। हम्म?
तो हम देख रहे हैं कि ये सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं और सही समय आते ही भाग्य सब दिन सोता नहीं है। किसी का भी भाग्य सब दिन, हर दिन सोता नहीं, एक दिन जागृत होता ही होता है। आपको पता है, आ, कुछ ऐसी जगहें होती हैं जहाँ पर लोग जाना पसंद नहीं करते, लेकिन दिवाली जब आती है तो लोग जहाँ लोग कूड़ा फेंकते हैं ना, वहाँ पर भी दीपक जलाते हैं। हर जगह दीपक, उस दिन अंधेरा रहता ही नहीं है, सब जगह उजाला, सब जगह उजाला करना है कि कहीं पर भी कोई नेगेटिविटी ना रहे। ऐसे ही इनको लगता है कि एक दिन मेरी भी किस्मत बदलेगी, एक दिन मेरी भी किस्मत चमकेगी, एक दिन सब कुछ मेरे फेवर में भी होगा, तब तब मैं इसे बताऊंगी, तब मैं इसे बताऊंगा कि मैं कहाँ पर कितनी क्यों गलत हूँ, और क्या सही है क्या गलत है। आज तुम जज कर रहे हो मुझे अपने हिसाब से, अपने नज़रिए से, कभी मेरी ज़िंदगी को मेरे नज़रिए से देख कर देखो, तब तुम्हें एहसास होगा, तब तुम्हें पता चलेगा। तो पता है आप क्यों नहीं भूल पा रहे? क्योंकि ये हर पल आपको याद करते हैं, बस कुछ कहते नहीं हैं, सफाई नहीं देते हैं, अब कुछ बताते नहीं हैं। एक बात अच्छे से समझिए, आप हमें पता है कि बहुत अच्छे, बहुत समझदार इंसान हैं, लेकिन ये बात सच है कि इंसान मजबूर है। और एक बात आप कभी झुटला नहीं सकते, ये इंसान आपसे प्यार करता है, ये आपको दिल से याद करता है। और वही है कि आपने एक निर्दोष व्यक्ति को सज़ा दी है, आप एक निर्दोष व्यक्ति के लिए ओवर थिंक कर रहे हैं, आप एक निर्दोष व्यक्ति के लिए इतना गलत सलत सोचते हैं, और इसी वजह से वो क्यों किया है, देखो रीज़न कुछ भी हो सकता है, रीज़न बहुत सारे हैं। उन्होंने धोखा दिया हो, किसी से शादी कर ली हो, आपके खिलाफ चले गए हों, जो वादे किए हों वो निभाए ना हो, बहुत सारी बातें। लेकिन उनकी जड़ तक जाइए, जड़ तक जाएंगे तो सब कुछ पता चल जाएगा। ऐसे ऐसे किसी को ब्लेम करना, ऐसे सज़ा देना, ऐसे किसी के लिए गलत गलत सोचना बोलना सही नहीं है, ठीक है। और ईश्वर भी यही चाहते हैं कि आप थोड़ा ध्यान से परिस्थितियों को देखें, आप थोड़ा ध्यान से स्थितियों को देखें, आपको जैसा दिखाया जा रहा है आप उस हिसाब से ना देखें, आप अपनी आंखें खोलकर अच्छे से देखें और जहाँ पर वो हैं उस हर जगह पर अपने आप को रख कर देखें। क्योंकि क्या होता है ना कि जब तक हम उस चीज़ से गुज़रते नहीं हैं तब तक हम उस चीज़ को समझते नहीं हैं। आपने देखा होगा कि कोई भी जब कोई चीज़ कोई टीचर हो अच्छा, कोई भी मतलब अच्छा कोई भी व्यक्ति हो, वो आपको कोई बात समझा रहा हो, आपको समझ में नहीं आती, तो वो एक एग्ज़ाम्पल देते हैं। एग्ज़ाम्पल में कभी-कभी वो कहते हैं, मान लो आपको कि आपके पास ये चीज़ है, तो आप तुरंत खुद खुद पर फील करने लगते हैं कि हाँ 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 अब मुझे समझ में आ रहा है कि अगर आपके पास कोई चीज़ है, ठीक है, वो आपसे छिन जाए तो आप क्या महसूस करोगे, तो आप बताओगे कि भाई क्या महसूस होगा। ये बात बिल्कुल वही है कि जाके पग नहीं फटी बिवाई, सो का जाने पीर पराई। तो आप एक बार उनके दर्द को अपना समझकर महसूस करो, उनकी समस्याओं को, फिर उनकी उलझन को अपनी उलझन समझकर फील करो, तो आपको वो गलत नज़र नहीं आएंगे। और एक समय वो होगा जब आप दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि समझदारी से चलोगे और आप गलत सोचना बंद करोगे तो उन तक पॉजिटिव वाइब्रेशन पहुंचेगी, वो भी पॉजिटिव होंगे, जिससे आप दोनों के बीच ये घुटन, ये चिढ़न नहीं रहेगी। और भले ही आप लोग काफ़ी समय तक बातचीत ना करो, लेकिन स्वतंत्र होकर, एक दूसरे की यादों से मुक्त होकर, बुरी चीज़ों से मुक्त होकर, जैसे बुरी बातें हैं ना कि उसने मुझे ये बोला, उसने मुझे वो बोला, उन चीज़ों जिनसे आप हर्ट हो, स्टक हो, उस चीज़ से मुक्त होकर आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ पाओगे, वो अपनी ज़िंदगी में। आप लोगों के पास क्या होंगी? एक दूसरे की अच्छी बातें, एक दूसरे की अच्छी यादें, ठीक है। और फिर जब भी आप मिलोगे ना तो मुंह नहीं फेरोगे, एक दूसरे को देखकर पॉजिटिव स्माइल करोगे, पॉजिटिव सी वाइब्रेशन दोगे, तो रिश्ते अच्छे होने के चांसेस हैं आगे चल के। तो खामखा ज़्यादा सोच के रिश्ते ख़राब ना करें, ठीक है। I hope कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए, कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे और आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? I hope कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि आप उन्हें भूल क्यों नहीं पा रहे हैं, आपको उनकी इतनी याद क्यों आ रही है, जबकि उनसे नफ़रत करने की हज़ार वजह है आपके पास, हज़ार बातें हैं।
उनसे नाराज़ होने की, उनसे दूर जाने की बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे रीज़न्स हैं आपके पास, लेकिन क्यों क्यों वो इंसान आपके दिल दिमाग से नहीं निकल रहा है? क्यों हर पल हर पल हर पल आपको उनका ही ख्याल रहता है? हम बताएं आपको? हम्म, रीडिंग पूरी देखिए, हम बताते हैं आपको क्यों, किस लिए। सबसे पहले हम इधर स्ट्रॉन्ग साइन की बात कर लेते हैं। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। ठीक है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी कम है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस की भी एनर्जी कम है। लेकिन क्या बताएं आपको, हम आपके एनर्जी चेक कर रहे हैं तो आप तो इतना प्रेमपूर्ण व्यक्ति हैं, इतने प्रेमपूर्ण व्यक्ति कि क्या बताएं। और बहुत ही आध्यात्मिक, बहुत ही स्पिरिचुअल, बहुत ही मैच्योर, बहुत ही ट्रस्टवर्दी व्यक्ति हैं आप। और गज़ब की क्रिएटिविटी है आपके अंदर, गज़ब का साहस है आपके अंदर, गज़ब की पॉजिटिविटी है आपके अंदर, गज़ब का पेशेंस है आपके अंदर। और आप ईश्वर से बहुत प्रेम करते हैं। ईश्वर के बाद, भगवान के बाद अगर आपकी ज़िंदगी में किसी इंसान ने जगह ली थी, अभी भी ले रखी है, हम थी क्यों लगा रहे हैं, तो ये है जिन्हें आप इतना याद करते हैं, जिन्हें एक पल के लिए भी आप भूल नहीं पाते, जिनकी याद हर वक्त आपको आती है, जो भले ही आपके साथ कितनी ही नाइंसाफ़ी कर ले, कितनी ही तकलीफ़ें दे दे, लेकिन आपका दिल हमेशा उन्हें दुआएं ही देता है। आपका दिल हमेशा उन्हें चाहता ही चाहता है। आपका दिल कभी भी उनसे नफ़रत नहीं कर पाता। आपका दिल हमेशा उनसे प्यार करता है। कभी-कभी आप सोचते हैं क्यों, क्यों, हम बताते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों की destiny एक दूसरे से जुड़ी हुई है, आप दोनों की किस्मत एक दूसरे से जुड़ी हुई है, आप दोनों का भाग्य एक दूसरे से जुड़ा हुआ है।
क्योंकि ईश्वर खुद भी नहीं चाहते कि आप इनसे दूर हों। एंजल्स खुद भी नहीं चाहते कि आप इनसे दूर हों। और इसी वजह से जब आप उनसे दूर जाने की कोशिशें करते हैं तब उनके अंदर कुछ परिवर्तन ऐसे होते हैं, ऐसे परिवर्तन होते हैं कि वो सडनली ही पॉजिटिव हो जाते हैं और बस आपको मैनिफेस्ट करना शुरू कर देते हैं, आपको याद करना शुरू कर देते हैं। और जिसके साथ हमारा सोल लेवल का कनेक्शन हो, बहुत डीप लेवल का कनेक्शन हो, अगर वो हमें याद करता है, हमारे बारे में सोचता है बहुत गहराई से, तो तुरंत हमें भी उसकी याद आने लगती है। और आजकल आप एक चीज़ महसूस कर रहे हैं कि आपको अब याद तो आती है पर उनकी अच्छी बातें याद आती हैं, बुरी बातें नहीं। बहुत प्यार आता है आपके अंदर, बहुत ब्लेसिंग देने वाली एनर्जी है, आपका ऑरा बहुत स्ट्रांग है। हमें लगता है कि आपने आ, अपनी आध्यात्मिक उन्नति बहुत ज़्यादा की है, आपने जब तब साधना, योग, मेडिटेशन बहुत किया है। हो सकता है कि इस जन्म का ना हो, लेकिन पूर्व जन्म के आपके संचित संस्कार हैं ये। पूर्व जन्मों में आपने काफ़ी साधना की है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि आपका ऑरा बहुत बहुत स्ट्रांग है। कोई चाह कर भी आपको डीमोटिवेट नहीं कर पाता, कोई चाह कर भी आपको निराश नहीं कर पाता। लोग प्लानिंग करते हैं आपको रुलाने की, लोग प्लानिंग करते हैं आपको नीचे गिराने की, पर उनके गलत मंसूबे कभी भी कामयाब नहीं होते। लोग पता है आपको रुलाना चाहते हैं, लोग आपकी ज़िंदगी से मुस्कुराहट छीनना चाहते हैं, लेकिन पता है क्या होता है, वो आपके लिए गड्ढा खोदते हैं और खुद ही गिर जाते हैं, खुद ही गिर जाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे कि एक सुरक्षा कवच बना होता है ना, हर किसी के पास एक सुरक्षा कवच होता है, दिखता नहीं है, अदृश्य होता है। ऐसे ही आपके आसपास एक राउंड राउंड एक आपका ऑरा, और ऑरा के ऊपर भी एक कवच है आपकी पॉजिटिविटी का। कुछ दैवी शक्तियाँ हमेशा आपकी रक्षा करती हैं, क्योंकि आप ट्विन सोल जर्नी में हैं। जी हाँ, ट्विन सोल जर्नी में ऐसी वैसी जर्नी में नहीं, ऐसी वैसी यात्रा में नहीं, बहुत ही आ, जैसे कि महत्वपूर्ण यात्रा है आपकी, इस धरती पर आने का जो पर्पस है आपका, जो रीज़न है आपका, वो कुछ एक बहुत महत्वपूर्ण काम है आपका, इस वजह से आप आए हैं यहाँ पर। अच्छा देखो, इनके लिए तो आप आए ही हैं, ये जो हैं अभी जिनके लिए आप परेशान होते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों आपको बहुत विश्वास रहता है कि आज नहीं कल ये लौट कर आएगा और ये कभी जा नहीं सकता मुझसे दूर, मुझे पता है। जैसे कि आपकी अंतर आत्मा हमेशा इस बात की गवाही देती है, हमेशा ये बात कहती है कि लाख कोशिशें कर ले पर ये कभी दूर नहीं जा सकता। ये हो सकता है कि आ, दूसरों की बातों में आकर, बहक कर, किसी के बहकावे में आकर बहुत लड़ते झगड़ते हों, बहुत सुनाते हों, कभी-कभी आपको बहुत अटेंशन देते हों और कभी-कभी बिल्कुल इग्नोर करने लग जाते हों। पता है क्या सोचते हैं ये, जब इग्नोर करते हैं ना तो इनको बाहरी लोगों का थोड़ा साथ मिल जाता है, तो इनको लगता है ये साथ परमानेंट हो गया मेरे लिए, अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जैसे ही वो लोग जाने लगते हैं या फिर चले जाते हैं ना, तो इन्हें आपकी याद आ जाती है, फिर ये भाग कर आपके पास आते हैं। ऐसा नहीं होता कि फिर कोई नया ढूंढ ले, फिर ये आपके पास आते हैं, क्योंकि कई बार कई बार इन्होंने ऐसा किया, आपको इग्नोर किया, दूसरों के साथ कनेक्शन में आए, आपको इग्नोर किया, लेकिन फिर भाग कर आपके पास ही आए। आप तो जैसे घर हैं इनका। एक होता है ना कि कोई भी इंसान दिन भर चाहे जितना कहीं भी घूमे, किसी घर रुके, किसी घर खाना खाए, किसी के साथ घूमने जाए, लेकिन रात को वापस वो अपने घर आता है। रात को नहीं आएगा, दो तीन दिन बाद आएगा, पर आएगा अपने घर ही, क्योंकि उसे पता है मेरा घर यही है। तो ये लौट कर आपके पास ही आते हैं। फिर सोल कनेक्शन है। अब दोनों की जो फ्रीक्वेंसी है, जो सोल फ्रीक्वेंसी है, आपकी फ्रीक्वेंसी इन्हें घसीट के लाती है, आपकी एनर्जी इन्हें घसीट के लाती है और आप इन्हें कभी नहीं भूल सकते। हर वक्त आप इन्हें याद करेंगे, क्योंकि ईश्वर भी नहीं चाहते कि आप इन्हें भूलें। और आजकल आप में से कुछ लोगों के मैस्कुलाइन पर्सन की पार्टनर की शायद तबीयत ख़राब है। हाँ, आपके जो पर्सन हैं शायद बीमार हैं, वो पता कर लीजिए। कुछ हो सकता है सर्दी जुकाम सा कुछ आ, कुछ हो रखा है, थोड़ा बहुत फीवर वीवर, तो आपको याद कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, मिस कर रहे हैं आपको।
हाँ, शायद पहले जब कभी बीमार होते थे तो आप इनसे बात करते थे, आप इन्हें सांत्वना देते थे या फिर आप इनका बहुत ख्याल रखते थे। पर अब पता है क्या चल रहा है, कोई पास भी नहीं बैठता, कोई बात भी नहीं करता, कोई पानी के लिए भी नहीं पूछता सही से। पहले ये बताएं ना बताएं, आप हर एक चीज़ भांप लिया करते थे, महसूस कर लेते थे कि ये ठीक नहीं है, इसकी तबीयत ठीक नहीं है, ये बीमार बीमार सा है, कुछ भी। बट अभी कोई ऐसा है नहीं। और आपको पता है, जब इंसान बीमार होता है ना तो उसे बहुत अकेलापन फील होता है, उससे थोड़ी घबराहट हुआ करती है, क्योंकि वो अंदर से अच्छा महसूस नहीं करता, ठीक है, लो एनर्जी हो जाती है। तो वो सोचता है कि काश उससे कोई बात करे, कोई उससे प्यार से बात करे, कोई उसकी केयर करे। बीमारी में कभी किसी को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि उस वक्त ना, अगर उस वक्त आपने किसी को अकेला छोड़ दिया तो फिर वो अंदर ही अंदर टूटने लगता है, चाहे कोई भी हो। चाहे कहते हैं ना कि सुख में साथ मत दो पर दुख में साथ ज़रूर दो। ऐसे ही चाहे वो जब खुश हो तब उनके पीछे ना भागो फिर कुछ भी, पर जब वो बीमार हो ना तो थोड़ी सी कंपनी दे दो, थोड़ा सा साथ दे दो, थोड़ी सी बात करो, उन्हें हंसाने की कोशिश करो। हो सकता है कि पहले कभी आपने ऐसा किया हो तो इन्हें वो बातें आपकी याद आती हैं, बहुत याद आती हैं। और पता है, कुछ इनकी आंखों पे जो पर्दा पड़ा था, कोई पट्टी बंधी थी इनकी आंखों में, लाइक किसी भी तरह की कि वो ऐसे हैं, मैं ये कर लूँगी, मैं वो कर लूँगा, मेरा ये होगा, मेरा वो होगा, कोई मेरे साथ रहे ना रहे, बहुत खुश रहूँगी, खुश रहूँगा। कुछ भ्रम थे इनके जो टूटे हैं अभी। हाँ, कुछ भ्रम थे इनके जो टूटे हैं, तो उस बात का बहुत गिल्ट हो रहा है। जब भ्रम टूटे तो एहसास हुआ कि मैं गलत था, मैं गलत थी। तो पता है, आजकल आपको याद करके कभी-कभी ना इनकी आंखें नम हो जाती हैं। इनको कभी-कभी लगता है यार मैंने अंडरस्टैंडिंग क्यों नहीं दिखाई। और एक बात बताएं आपको, इनकी आर्थिक स्थिति इस वक्त बहुत ही ख़राब चल रही है, मतलब अच्छा नहीं चल रहा कुछ भी। पहले हो सकता है कि आप इनको सपोर्ट करते हो हर तरह से, आ, इन्हें प्रोत्साहित करते हो, इनको मतलब heal करते हो, इनको सही रास्ता दिखाते हो, इनका उत्साह बढ़ाते हो कि सब अच्छा हो जाएगा। अब कोई ऐसा है नहीं इनकी ज़िंदगी में, तो इन्हें आपकी बहुत याद आने लगी है।
मिलना चाहते हैं आपसे, मिलकर आ, सब ठीक करना चाहते हैं। हर एक चीज़ का बहुत गहराई से एहसास कर रहे हैं ये कि यार वो मेरा तब साथ देता था, तब साथ देती थी जब कोई नहीं था मेरे आगे पीछे, जब मुझे कोई समझने वाला नहीं था। और कभी जब मैं बन जाती हूँ, बन जाता हूँ तो हज़ारों की भीड़ हो जाती है, और फिर जब मेरे दिन बुरे आते हैं तो फिर सब मेरा साथ छोड़ देते हैं। तो जैसे एहसास ये हुआ इन्हें कि अपना वो नहीं है जो खून के रिश्तों से जुड़ा हुआ है, अपना वो नहीं है जो हमेशा जब आपके दिन अच्छे हों तो आपके आसपास घूमता रहे। अपना वो है जो कभी भी आपका साथ ना छोड़े, कभी भी आपका हाथ ना छोड़े। अपना वो है जो आपको समझे, जो आपके खुशियों की परवाह करे, जो बिना कहे आपकी बात को समझ ले, बिना मांगे आपकी ख्वाहिशें पूरी कर दे। वो अपना है। अपना वो नहीं है जिसके सामने आपको प्यार की भीख मांगनी पड़े, जिसके सामने आपको बार बार बोलना पड़े मुझे ये चाहिए, मुझे ऐसा चाहिए, मुझे वैसा चाहिए। अपना वो नहीं है। तो अब इनको जो और इनके रिश्ते हैं ना, अब इनको वो रिश्ते बोझ लगने लगे हैं। क्यों? क्योंकि उन रिश्तों ने कहीं ना कहीं इन्हें एहसास कराया है और आपका सच्चा प्यार, आपका समर्पण, आपकी वो प्रेमपूर्ण बातें अब इन्हें आपकी तरफ खींचती हैं। और जितना ये आपको याद करते हैं उतना ही आप इन्हें याद करते हैं। तो जिसके साथ हमारा इतना गहन रिश्ता हो, इतना गहरा रिश्ता हो, उसे हम कभी नहीं भूल पाते, कभी नहीं भूल सकते। अभी पता है आजकल क्या सोच रहे हैं ये? आजकल सोच रहे हैं कि अब मुझे परिवर्तन करना है अपने रिश्ते में, मुझे अपने अंदर परिवर्तन करना है, मुझे पर्सनालिटी डेवलप करनी है अपनी, मुझे अपने अंदर मैच्योरिटी लानी है, मुझे भी गंभीरता से हर चीज़ को समझना है, मुझे उसकी हर छोटी बड़ी खुशियों का ख्याल रखना है, मुझे उसे वो सारी खुशियाँ देनी है जो वो डिज़र्व करती है, जो वो डिज़र्व करता है। अब मुझे बचकानी हरकतें नहीं करनी, अब मुझे दूसरों की बातों में आकर अपने प्यार को अकेला नहीं छोड़ना। अब मुझे सच्चे रिश्तों का एहसास हुआ है, अब मुझे पता चल गया है, तो बस मुझे एक मौका मिलना चाहिए अपनी गलती सुधारने का, हर एक चीज़ को सही करने का और इस रिश्ते में एक नई तरीके से इस रिश्ते की शुरुआत करने का। मुझ में जो जाहिल गंवार इंसान था, मुझ में जो एक शैतानी प्रवृत्ति थी, जो अपना मतलब देखती थी, अपना स्वार्थ देखती थी, मतलब के लिए बात की, मतलब के लिए प्यारी प्यारी मीठी मीठी बात की, वो शैतान मुझमें मर चुका है। मुझमें एक अच्छे इंसान का, एक देव आत्मा का उदय हुआ है और जिससे अब मैं अपने रिश्ते में प्यार से भी ज़्यादा प्यार देना चाहती हूँ, प्यार से भी ज़्यादा प्यार देना चाहता हूँ। हर एक चीज़ को समझदारी से समझना चाहता हूँ, ओवर एक्टिंग नहीं, ओवर रिएक्शन नहीं किसी भी चीज़ के लिए। अब मैं शादी करना चाहता हूँ, शादी करना चाहती हूँ। मैं फिर से उसके स्माइल की, उसके खुशियों की वजह बनना चाहता हूँ। ऐसा सोचने लगे हैं आपके लिए। बहुत जल्दी आपको मैसेज भेज सकते हैं। आपके जो टेक्स्ट मैसेज है ना, उन पर ध्यान देना। आ, आपको मैसेज भेज सकते हैं, आपको व्हाट्सएप कर सकते हैं किसी न्यू नंबर से। अभी आपको किसी अनोन आईडी से फॉलो किया है इन्होंने कहीं पर, ठीक है, तो आपको आ, हो सकता है कि अनोन पर्सन बन के आपसे बातचीत भी कर रहे हों। जी हाँ, तो इस चीज़ पर आप ध्यान देंगे ना, आपके लिए बहुत सही होगा, क्योंकि वो यही है। अभी एक होता है ना, डायरेक्टली अब बात करने की हिम्मत नहीं हो रही है, लेकिन अब इन्हें पता चल गया है कि हम दोनों एक आत्मा दो शरीर हैं। अब इन्हें भी पता चला कि ट्विन सोल जर्नी क्या है। अब इन्हें भी पता चला कि क्योंकि इनके जो कार्मिक लोग हैं ना, उन्होंने इन्हें प्यार का एहसास कराया। जब उन्होंने ठोकर मारी, उन्होंने इनका दिल तोड़ा, तब इन्हें एहसास हुआ, आभास हुआ कि सच्चा प्यार क्या है, ट्रू लव क्या है, समर्पण क्या है, प्रेम क्या है, और आपके प्यार की जीत होने वाली है। अभी पता है ये भी मेडिटेशन करना शुरू करने वाले हैं। कुछ लोगों के पर्सन है जो कर रहे हैं और कुछ लोगों के पर्सन जल्द ही मेडिटेशन करना शुरू करेंगे। हाँ, उनको लग रहा है ऐसा कि मुझे अपने आत्मिक सुकून के लिए, क्योंकि मन उनका बहुत ज़्यादा ना परेशान हो रहा है, जैसे कि बहुत नेगेटिविटी, नेगेटिव थॉट्स उन पर हावी हो रहे हैं। पास्ट की बातें, खुद की गलतियां जब एहसास होती हैं, खुद की गलतियां याद हो, याद आती हैं तो उन्हें बहुत बेचैनी बढ़ जाती है, बुरा लगने लगता है। तो इसी वजह से उन्होंने डिसाइड किया है कि वो मेडिटेशन करेंगे।
वो कुछ ऐसा करेंगे जिससे उनका मन शांत हो, वो हमेशा सही डिसीजन लें और किसी की भी इंटेंशन को, भावनाओं को, जज्बातों को समझ सकें। इसलिए वो फिर से मतलब कि कहीं ना कहीं जो कई जन्मों में उन्होंने छोड़ा है उसे फिर से पकड़ने वाले हैं। अब वो क्या है? वो है स्पिरिचुअलिटी। हम सबका उद्देश्य है स्व का बोध करना, उस तत्व की उपलब्धि करना जो हम में ही है, लेकिन हम जगह-जगह ढूंढते हैं, जगह-जगह भागते हैं। तो अपने ट्विन से यूनियन करना और एक स्पिरिट बन, बनना और मोक्ष की प्राप्ति करना, एक मास्टर सोल बनना, एक आ, इस तरह का मतलब सबका कहीं ना कहीं पर्पस है। लेकिन अपने अपने कर्मों में, अपने अपने कर्मों के चक्कर में, जाल में फंसकर घूमते रहते घूमते रहते हैं। तो अब इन्हें एहसास होने लगा है, ठीक है। और रीज़न हमने आपको बताया कि क्यों याद आती है। I hope कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में क्यों सोचना है, क्योंकि लोगों का काम तो कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे, आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणिपद्मे हम, ओम साई राम।